Hi friends, let us enjoy Innerville while entering into the Innerville year 2021. आज हम बात करेंगे Printing और Publication की. साल की सुरुवात में सबसे बड़ा चालेंज होता है सही quantity और सही चीजों की बराबर Printing करवाना. वैसे तो इसके बारे में कुछ नियम और Guideline हम सब को पता है. फिर भी कार्य को सरल करने के लिए Printing और Publication के लिए भी कुछ Planning की ज़रूरत है. सबसे important चीज होती है Club Banner. Banner दो बनाना चाहिए. एक बड़ा Banner Meeting में यूज करने के लिए और एक छोटा Banner Projects के लिए. वैसे एक बनाएं तो भी चलेगा. और एक बात बर्स सुरू होने से पहले Innerville लोगो देके आप एक पोडियम बैनर भी बना के अपने पास रख सकते हैं. अब चलिए बात करते हैं. Banner पे क्या-क्या प्रेंट होना चाहिए. Banner पर Innerville का लोगो, IIW थीम का लोगो, सोश्याल थीम का लोगो जरूर होना चाहिए. District Club का नाम, Club Charter Number, International Innerville से दी गई नई थीम लिखना चाहिए. अब उसके नीचे, IIW President बीना व्यास, District Chairman इना पुरोहित, और दाएं साइट में Association President वसुधा चंद्रेचुट जी का नाम होना चाहिए. और नीचे, Club की President और Secretary का नाम, Background Royal Blue और नाम White प्रिंट होना चाहिए. ये जो बैनर में आपको दिखा रही हूँ, ये 18-19 का बैनर है. आप इसमें बर्ज, नाम और थीम चेंज करना ना भूले. कई Clubs बैनर में फोटो भी डालते हैं, जैसे इस सांपल में है, लेकिन फोटो डालना जरूरी नहीं है. अब बारिया आती है Club Flags की. इस बर्ज भारत में International Intervill Convention है, आपकी Club से ISO या कोई भी उसमें जा रहे हैं, तो उसी इसाब से Flags पहले से बनवा के रख लीजिए. वैसे District Events और East June Meet में भी तो Flag Exchange करना है ना. Later Pads उतनी ही छपवाएं जितनी की आवश्यक्ता हो, क्योंकि अगले वर्ज तो वो बेकार ही हो जाएंगे. या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, कम्प्यूटर में Later Pair की Soft Copy रखिए और जरूरत पढ़ने पर Color Print निकाल ले. Envelope White के उपर Royal Blue में ही प्रिंट करवाएं. उसके उपर Theme या अपनी नाम ना डलवाएं. सिर्फ Innerville की लोगो, क्लव का नाम चाटन नंबर ही प्रिंट करें. कुछ बच जाएंगे तो अगले वर्ज काम आएंगे. और अगर पिछले साल की बचे हुए आपको कुछ मिले हैं, तो देखे, वाकई प्रिंट करवाने की जरुरत है क्या? उसके बाद हम बात करेंगे ब्रैंडिंग के लिए बनाई जाने वाले स्टीकर्स की. आज कल ब्रैंडिंग के लिए स्टीकर्स का प्रचलन पहुँच जाता है. Innerville के लोगो और क्लव का नाम अंदाजन आवश्यक्ता के अनूसर स्टीकर पर बना के रट लीजिए. ये कंपलसरी नहीं है, सिर्फ एक सजेशन है. New District Directory मिलने के बाद addresses का स्टीकर्स भी आप बना के रख सकते हैं. आवश्यक्ता के अनूसर बनवाए और अपने पास रख लीजिए. Installation का Invitation भी काफी कलव छपवाते हैं. लेकिन में सुझाओ दूँगे कि Installation का Invitation भी आप सब्ट कॉपी में ही बनाएं. कलब Bulletin भी आप सब्ट कॉपी में भी सर्कुलेट कर सकते हैं. लेकिन Final Decision आप अपने कलब में सब की सम्मती से लें. प्रिंट करने से पहले प्रूप का चरूट चेक कर लीजिए. ले आउट आपरूट फॉर्माट में है की नहीं वो भी देख लीजिए. कलब का नाम चार्टर पर जैसा है वैसा ही होना चाहिए. Spelling, पद, पता, फोर नमबर, इमेल आईडी आदि सब कुछ बरावर है ना. वैसे दो दिन पब्लिकेशन हाउस से बात करके उनके रेट्स, कोटेशन लेकर कलब में पास करके प्रिंट करना उचीत होगा. मुझे आसा है कि ये जो काइडलाइंड है इनका आप सही उपयोग करेंगे और साल सुरू होने से पहले आप अपनी तयारिया अच्छे से करके रखेंगे. If we can dream, we can definitely do it. धन्यबाद.